Hello everyone, welcome back to anshu ka pakwan. आज मैं आप सभी के साथ चिकन मटन को फेल कर देने वाली रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। Friends, अगर आप नॉनवेज खाते होंगे ना तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर बनाइएगा। इसे खाने के बाद आप नॉनवेज का तो स्वाद भूल ही जाइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है चना। तो 1 कप मैंने यहाँ पे चना का इस्तेमाल किया है, जिसे मैंने रात भर पानी में रख दिया था भीगने के लिए। और चना जो है हमारी बिल्कुल अच्छी तरह से फूल चुकी है। अब मैंने इसके पानी को निकाल दिया है और इसे अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। तो चलिए, आप जितने भी लोगों के लिए बनाना चाहते हैं फ्रेंड्स, उतने लोगों के लिए यहाँ पे चना की मात्रा को बढ़ा सकते हैं। तो चलिए, अब फटाफट वाली रेसिपी है तो इंस्टेंट ही बनाएंगे। एक प्रेशर कुकर में मैंने oil डाल दिया है 2tbsp. इसे गर्म होने देते हैं। तो कुछ स्पेशल मसाले देख लीजिए। तो मैं यहाँ पे Sabut Garam masala का इस्तेमाल करूँगी। तो मैंने यहाँ पे सूखी लाल मिर्च ले लिया है एक, और फिर यहाँ पे मैंने ले लिया है देखिए सिनेमन स्टिक, दालचीनी का टुकड़ा ले लिया है। फिर यहाँ पे मैंने ले लिया है एक ले लिया है ग्रीन कार्डेमम, एक रेड कार्डेमम, तो हरी इलायची, और एक बड़ी वाली काली इलायची मैंने लिया है, जिसे हल्का सा मैंने कूट लिया है। इस तरह से इसके मुंह खुल जाएंगे। कुछ और भी स्पेशल मसाले मैंने लिए हैं। तो देखिए, इसमें मैंने सहजीरा और गुलाब की पंखुड़ियाँ भी ले ली है। अभी मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए, इस तरह से ड्राई गुलाब की पंखुड़ियाँ हैं, सहजीरा है इसमें, और इसमें थोड़े से ये काली मिर्च है। तो इन सभी चीज़ों के साथ बनाइएगा। अगर आपके पास हो तो इस मसाले को ज़रूर ऐड कीजिएगा। अब मैंने यहाँ पे 5 से 7 लहसुन की कलियाँ ले ली है, 2 क्लोव्स ले लिए हैं और बे लीफ मैंने ले लिया है। तो चलिए, इसमें से जो भी मसाले फ्रेंड्स आपके पास ना हो तो घबराइएगा मत, आप सिर्फ दालचीनी और यहाँ पे सूखी लाल मिर्च के साथ भी बना सकते हैं इस रेसिपी को। और तेज़पत्ता ले लीजिएगा। तो चलिए, अब oil जो है हमारा बिल्कुल अच्छे से गर्म हो चुका है। फ्लेम को मैंने यहाँ पे मीडियम रखा है। इसमें हमें 1 टीस्पून डाल देना है ज़ीरा क्यूमिन सीड। फिर इसमें सभी मसाले को मैं ऐड कर दूंगी। तो सारे मसाले को हमें इसमें डाल देना है। अब मैं इसमें 2 प्याज डाल दे रही हूँ, onion, जिसे मैंने कट करके और इसके लच्छे को अलग कर लिया है। इसे हमें डालकर मिक्स कर लेना है। अब हमें प्याज को गलने के लिए इसमें स्वाद के अनुसार नमक भी डाल लेना है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालिएगा। फिर इसमें हमें डाल लेना है हाफ टी स्पून haldi powder. Friends, अगर आप सभी को मेरी मेहनत और मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो मुझे सपोर्ट भी कीजिएगा और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर भी कीजिएगा। अब हमें इसे मिक्स करने के बाद कवर कर लेना है। तो चलिए, मैं कवर करके इसे 2 से 3 मिनट पकाऊंगी। उसके बाद मैं ढक्कन हटाकर दिखाऊंगी। देखिए, 2 से 3 मिनट हो चुके हैं। अब मैं ढक्कन हटाकर आपको इसको दिखा दे रही हूँ। देखिए, प्याज जो है हमारा थोड़ा सा सॉफ्ट भी हो चुका है। बस अभी हमें फ़िलहाल इतना ही प्याज को सॉफ्ट करना है। अब मैं इसमें डाल दूंगी आलू। तो मैं यहाँ पे potato ले ली हूँ 2, उसे मैंने पील कर लिया है और कट कर लिया है। और आलू को कट करने के बाद आप पानी में ज़रूर डालिएगा, नहीं तो आलू जो है आपके वो काले पड़ जाएंगे। तो मैं आज आलू और चना की बहुत ही Labadar और टेस्टी रेसिपी शेयर कर रही हूँ फ्रेंड्स। बिल्कुल इसी तरह से एक बार ज़रूर बनाइएगा।
मस्ट ट्राई रेसिपी है और इंस्टेंट ये बन करके तैयार हो जाती है। जब भी आपको झटपट से कुछ बनाना हो, टेस्टी सा खाना हो, तो इस तरह से आप ज़रूर ये आलू और chana ki sabji बनाइएगा। बिल्कुल इसे बना करके जब आप खाइएगा और जो स्पेशल मसाले मैंने बताए हैं खड़े मसाले, उसके साथ बनाइएगा तो आप पक्का ही चिकन मटन को भूल जाइएगा खाना फ्रेंड्स। तो चलिए मैं इसे कवर करके तीन से चार मिनट अच्छी तरह से मीडियम फ्लेम पे भूनने देती हूँ। ढक्कन को मैं हटा कर दिखा देती हूँ। देखिए तीन से चार मिनट हो चुके हैं। थोड़ी थोड़ी देर जब आप इसे ढकिएगा फ्रेंड्स तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा, बीच बीच में आपको इसे मिक्स भी करते रहना है, ऐसा नहीं कि ढककर छोड़ दीजिएगा। अब मैं यहाँ पे टमाटर डाल रही हूँ, tomato. तो एक टमाटर का मैंने इसमें इस्तेमाल किया है। अब मैं यहाँ पे तीखी वाली लाल मिर्च डाल रही हूँ, थोड़ी सी मैंने यहाँ पे डाली है। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद हो तो आप ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। फिर मैं यहाँ पे डाल रही हूँ चिकन मसाला। तो ये देखिए चिकन मसाला डालिएगा। उसके बाद हमें हाफ टी स्पून डाल लेने हैं कश्मीरी लाल मिर्च और इसे डालने के बाद हमें कर लेना है बढ़िया वाला मिक्स। अब मैं इसमें कोई भी मसाले ऐड नहीं करूँगी और इस सब्जी को भूनते भूनते देखिए इसकी इतनी ज़बरदस्त वाली खुशबू आ रही है ना कि मैं बता नहीं सकती हूँ फ्रेंड्स। इसे जब बनाइएगा तो आपके पड़ोसी भी पूछ बैठेंगे कि आज आपने किस मसाले के साथ सब्जी बनाई है। तो मैंने यहाँ पे दो से तीन चम्मच पानी डाल दिया है। अगर ये थोड़ी सी चिपकने लगे तो दो से तीन चम्मच पानी डाल दीजिएगा और इसे हमें फिर से कवर कर देना है। तो कवर करते हुए हमें इसे 10 मिनट पकाना है फ्रेंड्स। तो दो तीन बार ये प्रोसेस आपको करना पड़ेगा। बीच बीच में आपको इसे हटा करके भी देखना है। फ्लेम को आपको यहाँ मीडियम हाई रखना है और देखिए क्या कलर इसके आए हैं, मस्त लग रहे हैं ना देखने में। तो ये अभी रेडी नहीं हुए फ्रेंड्स। तो देखिए सब्जी की सबसे बड़ी बात यही है फ्रेंड्स कि जब तक सब्जी की अच्छी तरह से आप भुनाई नहीं करेंगे ना तब तक सब्जी आपकी मस्त नहीं बनेगी। आप चाहे उसे सिर्फ हल्दी और सिर्फ नमक के साथ ही क्यों ना बनाएं, उस सब्जी को अगर अच्छी तरह से आप भून दीजिएगा तो वो सब्जी जो है ना आपकी बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। यकीन मानिए फ्रेंड्स, एक बार आप ज़रूर इस तरह से करके देखिएगा। तो चलिए सब्जी की हमें अच्छी तरह से भुनाई कर लेनी है। अब मैं इसमें एक कप पानी डाल रही हूँ। तो मैं यहाँ पे ग्रेवी वाली बना रही हूँ। तो इसमें हमें डाल लेना है एक चम्मच कसूरी मेथी। anshu ka pakwan में कसूरी मेथी कैसे ना हो फ्रेंड्स, इससे ज़बरदस्त वाला सब्जी का टेस्ट जो है ना और भी बढ़ जाता है। अब मैं यहाँ पे ढक्कन को लगा दूँगी और इसे बस मीडियम फ्लेम पे दो सीटी आने तक मैं पका लूँगी। तो चलिए जब ये दो सीटी आ जाएगा प्रेशर कुकर में उसके बाद मैं आपको दिखा देती हूँ। तो चलिए अब ढक्कन खोल लेते हैं। दो सीटी आ चुके हैं। देखिए क्या मस्त हमारी सब्जी लग रही है ना देखने में। देख रहे हैं ना फ्रेंड्स कितनी सुंदर लग रही है। उतनी देखने में जितनी सुंदर है ना, खाने में उतनी ही टेस्टी ये सब्जी बनी है। एक बार ज़रूर से ज़रूर इस टेस्टी रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। तो चलिए मैं इसे एक सर्विंग प्लेट में सर्व कर लेती हूँ। अब आप इसे चावल के साथ खाएं, रोटी के साथ खाएं या जिस भी चीज़ के साथ आप इसे खाना चाहते हैं उस चीज़ के साथ खाएं। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आप सभी को मेरी रेसिपी ज़रूर बताइए कमेंट सेक्शन में। चलिए मिलते हैं, बाय बाय।